लेकिन ये वैल्यू अगर हम देखें दोस्तों तो ये करोड़ नहीं है, करोड़ों में है। पहले तो आप सभी का दिल से धन्यवाद कि आपने मेरे लार्ज कैप स्टॉक्स के एसआईपी वाले वीडियो पे इतना ज़्यादा प्यार दिखाया, वहां पर कमेंट्स किए। मैंने आपसे पूछा था कि क्या आप चाहते हो कि मैं mid cap और स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक्स पर भी इस एनालिसिस को परफॉर्म करके आपके लिए अच्छा एक एक्शनेबल इनपुट क्रिएट करूं, जिससे आपको एक लिस्ट मिल पाए और आप इस गिरते हुए बाजार में धीरे-धीरे एसआईपी करके उनमें एक करोड़ का अमाउंट पांच वर्षों में बना भी पाए। और उसी अपने प्रयास को कंटिन्यू करते हुए मैं आपके लिए पार्ट टू लेके आया हूं, यानी कि ये वीडियो जहां पर मैं mid cap कंपनियों की एनालिसिस आपके साथ एक्सचेंज करूंगा। पार्ट थ्री में हम स्मॉल कैप कंपनियों की एनालिसिस की बात करेंगे, तो उसके लिए आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा अगर अभी तक आपने नहीं किया, ताकि मेरे उस वीडियो का अपडेट भी आप तक पहुंच सके। तो आज का ये पार्ट टू का वीडियो है, उसे शुरू करते हैं। आइए मिलकर सीखते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं आ चुका हूँ Tickertape के वेबसाइट पर, और जैसे मैंने पार्ट वन में यानी कि लार्ज कैप स्टॉक्स की आइडेंटिफिकेशन भी Tickertape के ही प्लेटफॉर्म से करी थी, तो mid cap और स्मॉल कैप की भी जो आइडेंटिफिकेशन है वो हम Tickertape के ही प्लेटफॉर्म को यूज करके करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मिल जाता है आपको स्टॉक स्क्रीनर वाला फीचर। Tickertape वैसे आपको ट्राई करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसकी भी लिंक मिल जाएगी। अब यहाँ पर मैं मेरे अपने फिल्टर्स लगाऊंगा, जो फिल्टर्स मुझे अच्छे लगते हैं, जिसकी डिस्कशन मैंने ऑलरेडी आपके साथ लार्ज कैप स्टॉक्स वाले वीडियो में करी थी। अगर आपसे वो वीडियो मिस हुआ है तो ऊपर आई बटन में मैं उसकी लिंक दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके देख सकते हो, ऊपर फ्लैश भी हो रही होगी लिंक। अब यहाँ पर आरओसी, यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं आरओसी को। उसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी, तो रिटर्न ऑन इक्विटी को हम यहाँ पर टाइप करके सिलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद है डेप्ट टू इक्विटी रेशियो, इसे भी हम यहाँ से सिलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद है free cash flow, free cash flow को भी यहाँ से मैं सिलेक्ट कर दूंगा। ये चार है ना मेरे थोड़े से फेवरेट फिल्टर्स हैं और हमेशा रहे हैं, क्योंकि इनसे ही मुझे हमेशा अच्छी कंपनियों की जो परख है वो पता चलती है और हिस्टोरिकली इसने मेरे लिए काम किया है। तो हो सकता है मैं बायस्ड हूँ इन फिल्टर्स के लिए, इन कंडीशंस के लिए, इन क्राइटेरियाज के लिए, लेकिन ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप एक कंपनी में क्या-क्या चीज़ें देखते हो। द फर्स्ट स्क्रीनिंग प्रोसेस, यानी कि जो पहला फेज होता है किसी भी कंपनी को अपने वॉच लिस्ट में ऐड करने का, वो मैं इन चार फिल्टर्स के माध्यम से करता हूँ। अब यहाँ पर हमारे पास लिस्ट आ चुकी है और यहाँ पर मैं mid cap पर सिलेक्ट कर दूंगा। ये एक्सरसाइज आप खुद भी कर सकते हैं, इसीलिए मैं इसे बहुत ही सिंपल और एक्शनेबल रखूंगा कि आगे आपको कुछ भी कस्टमाइजेशन करनी है तो वो भी आप कर सके।
mid cap पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो 151 कंपनीज देखिए यहाँ पर आ गई है। अब मेरे पास क्योंकि प्रो वर्जन है तो मैं एक्सपोर्ट वाला ये ऑप्शन है, इसे सिलेक्ट करूंगा, एक्सपोर्ट रिजल्ट्स पे क्लिक कर दूंगा। अगर आपके पास प्रो वर्जन नहीं है तो आपको यहीं पर ऑन स्क्रीन देखकर एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। अब इस एक्सेल को खोल देते हैं। यहाँ पर जो टिकर होता है उसे मैं हटा देता हूँ और बाकी सब चीज़ों को क्विकली मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्रेजेंटेबल भी बना देता हूँ ताकि मैं अच्छे से आपको समझा पाऊँ। मैं स्क्रीन बड़ी कर दूंगा जब भी आ, सही समय आएगा, सही फिल्टर्स लगाने के बाद, ताकि आपको सारे जो नाम है वो विजिबल भी हो सके। अब यहाँ पर जो भी नंबर्स हैं उन्हें मैं सिर्फ और सिर्फ दो डेसिमल्स तक ही रखना पसंद करता हूँ, तो इसे मैं दो डेसिमल्स तक ही लेके जाऊंगा। ठीक है, अब यहाँ पर ये हमारे पास लिस्ट आ गई है। जैसे मैंने कहा 151 कंपनीज की ये लिस्ट है। अब यहाँ पर कुछ फिल्टर्स लगाएंगे हम लोग। सबसे पहला फिल्टर जो रहेगा वो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पे रहेगा। नंबर फिल्टर्स ग्रेटर देन और इक्वल टू 15, मिनिमम 15 का हमें आरओसी चाहिए। आरओसी के बाद हमें रिटर्न ऑन इक्विटी जो है वो भी यहाँ पर ग्रेटर देन और इक्वल टू 15 का चाहिए। उसके बाद आता है डेप्ट टू इक्विटी, यानी कि कंपनी पर कितना कर्जा है। पहले ही हम mid cap कैटेगरी पर ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी मेरा रूल होता है लेस देन और इक्वल टू 1 का। ठीक है, तो 1 के अंदर के जो भी कंपनीज हैं उसका यहाँ पर हमें रिजल्ट आ जाएगा। और फ्री कैश फ्लो तो ये जो कॉलम है हम देख ही पा रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे पास आ चुकी है 17, यानी कि खतरा, 17 mid cap कंपनियां। क्या ये कंपनियां 1 करोड़ का कॉर्पस बनाने की क्षमता रखती है? अब देखिए, हो तो कुछ भी सकता है, शेयर बाजार है ये, जीरो से हीरो, हीरो से जीरो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मैं यहां पर खोज रहा हूं यूज्ड केस, ऐसा यूज्ड केस कि जिस कंपनी ने एसआईपी के द्वारा, यानी कि कोई अगर पर्सन, कोई अगर व्यक्ति हर महीने एक पर्टिकुलर अमाउंट उसमें इन्वेस्ट करता जा रहा है, करता जा रहा है, तो उसका 1 करोड़ बनाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो प्रूव करके दिया है इस कंपनी ने, वो दिखाया है। तो इन 17 में से 17 वो कंपनियां हैं, मैं नहीं मानता। इसकी चीज हमें अभी चेक करनी पड़ेगी। हर चीज हम चेक करते हैं तो ये भी चीज हम चेक करेंगे। पहली कंपनी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, बहुत बढ़िया कंपनी है, डिफेंस सेक्टर की है। अभी इसे हम सर्च कर लेंगे Tickertape पर। तो ये कंपनी तो बढ़िया है दोस्तों, लेकिन यहां पर दिक्कत क्या है पता है, 5 सालों की डेटा अवेलेबल नहीं है। ये कंपनी को इतना टाइम ही नहीं हुआ है। हमारे पास केवल मार्च 18 से डेटा है। और जैसे मैंने कहा मैं यूज्ड केस खोज रहा हूं, तो मुझे थोड़ी सी पुरानी कंपनी चाहिए, इसे मैं नहीं सिलेक्ट करूंगा। H D F C asset management company, इस स्टॉक ने तो भैया बहुत रुलाया है, मुझे रुलाया है, आपको भी रुलाया है, तो फिर नीचे कमेंट्स में लिखिएगा।
देखिए ये कंपनी जो है इसकी भी पाँच साल की डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है। अगस्त 2018 से डेटा अवेलेबल है, लेकिन वहां पर नेगेटिव रिटर्न्स है। इस कंपनी को भी मैं एसआईपी के लिए नहीं रिकमेंड करूंगा उन एग्रेसिव इन्वेस्टर्स को जिनका लक्ष्य एक करोड़ के कॉर्पस का है। अब चलते हैं तीसरी कंपनी कोफोर्ज, ठीक है, आईटी कंपनी है। इसका एक बार देख लेते हैं किस प्रकार के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, खास करके एसआईपी रिटर्न्स की बात करें तो। ये देखिए अप्रैल 2017 से यहाँ पर डेटा है हमारे पास, पांच सालों की डेटा है, ठीक है। यहाँ पर अगर किसी ने सौ सौ रुपए हर महीने इन्वेस्ट किए होते, एक हाइपोथेटिकल है, आप कहोगे सौ रुपए का तो स्टॉक ही नहीं है, आप दस हजार कर लीजिए, आप एक लाख कर लीजिए, आप दस लाख कर दीजिए, आप एक करोड़ कर दीजिए, तो उन्होंने इन्वेस्ट किए छह हजार रुपए। ये देखिए इन्वेस्टमेंट हो गई छह हजार की और उसकी वैल्यू हो गई इक्कीस हजार आठ सौ तीस रुपए की। यानी कि अगर किसी का लक्ष्य एक करोड़ के कॉर्पस का है ना दोस्तों, तो डेफिनेटली उसे एक लाख रुपया पर मंथ इन्वेस्ट करना पड़ेगा। उसके हिसाब से उसकी वैल्यू आज दो करोड़ अठारह लाख रुपए हो जाती, दिख रहा है। लेकिन मैं पर्सनली हमेशा ये चाहता हूं या ये कहता हूं कि आप अपने गोल को जब अचीव कर लें तो एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक कर लें, निकल जाए वहां से, जो भी आपका मुनाफा है या आप वो बुक कर लें। कोई ऐसी चीज आप बुक कर लें, ब्लॉक कर लें, ताकि अगर चीजें बदल गई, चेंज हो गई तो आपको अरमान नहीं होना चाहिए। अब इस केस में तो आप कहोगे सर एक करोड़ बुक कर लेते तो ये तो दो करोड़ अठारह लाख तक भी पहुंचा। मैं एग्री करता हूं, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी कंपनीज होती है जो पलट जाती है। आपको हमेशा हीरा हाथ में मिलेगा ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। और एक सौ इक्यावन कंपनी के बाद अब पहली कंपनी हमें दिखी है, तो मैं इस कंपनी को यानी कि कोफोर्ज को यहां पर हाईलाइट कर दूंगा, ठीक है। इसे मैंने येलो हाईलाइट कर दिया। उसके बाद है ग्लैक्सो स्मिथ की कंपनी, तो इसे भी मैं सर्च करूंगा, इसने एसआईपी रिटर्न्स किस प्रकार के दिए हैं ना। पांच साल में छह हजार का इन्वेस्टमेंट हो चुका है, छह हजार चार सौ रुपए का केवल, सेवन पॉइंट सिक्स टू परसेंट। इसे मैं नहीं कंसीडर करूंगा। सुप्रीम को देख लेते हैं, सुप्रीम इंडस्ट्रीज ने कैसे रिटर्न्स दिए हैं एसआईपी के रिटर्न्स। तो यहां पर छह हजार रुपए बन चुके हैं नौ हजार एक सौ उनतीस रुपए। मतलब अगर कोई एक लाख रुपए की पर मंथ एसआईपी करता है तो उसके नाइन्टी वन लैक्स बनेंगे। mid cap में ना गोल को सरपास करने वाली कंपनी चाहिए, अचीव करने वाली शायद आगे कोई मिल जाए। तो फिलहाल मैं इस कंपनी को कोई कलर कोड नहीं दूंगा। एग्रेसिव इन्वेस्टर्स के लिए जिनका लक्ष्य एक करोड़ रुपए का है पांच साल के पीरियड में, और वो हर महीने एक लाख की एसआईपी करना चाहते हैं। क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी को देख लेते हैं एक बार कि इसके एसआईपी रिटर्न्स किस प्रकार के रहे। अब यहाँ पर पांच साल का तो डेटा हमारे पास अगेन नहीं है, तो इस कंपनी के लिए हमें एक यूज्ड केस नहीं मिल पा रहा है। कंपनी भले ही हो सकता है अच्छी हो, लेकिन यहाँ पर यूज्ड केस नहीं है। तनला प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड, ये बहुत चर्चा में भी रह चुकी थी कंपनी, मैं भी आप ही के सामने एनालिसिस कर रहा हूं ये। तो देखिए छह हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट एक मिनट, छह हजार रुपए की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है, एक लाख इक्यावन हजार चार सौ नौ की वैल्यू। अप्रैल 2017 से ये डेटा है। ऐसे हीरे mid cap और स्मॉल कैप में आपको मिल सकते हैं। mid cap में ऐसी बेट्स अगर मिल जाती है किसी को, आपके पोर्टफोलियो को एक अलग लेवल पर लेके जाती है। अब आगे क्या होगा वो मुझे नहीं पता है, मैं हिस्ट्री शेयर कर रहा हूं आपके साथ। आपको भी ऐसी अपनी एक्सरसाइज करनी है, सिर्फ ये कंपनी पे आंख बंद करके दाव नहीं लगा देना है, बॉस मेहनत का पैसा है आपके। इस तरीके से आपको अपनी एक्टिविटी जो है वो करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर 2423% के रिटर्न्स है, सीएजीआर रिटर्न्स नहीं है अगेन ये, लेकिन ये वैल्यू अगर हम देखें दोस्तों तो ये करोड़ नहीं है, करोड़ों में है। तो वो चीज़ आप देखिएगा अगर कोई 1 लाख रुपए की एसआईपी करता है तो। तो डेफिनेटली इसने यूज्ड के समय दिया है तो हाईलाइट करके रखेंगे। उसके बाद चलते हैं क्रिसिल लिमिटेड पर। क्रिसिल को एक बार देख लेते हैं कि इसने किस प्रकार के एसआईपी के रिटर्न्स दिए हैं। तो यहाँ पर 6000 हुए हैं, 9218, यानी कि 1 लाख रुपए की एसआईपी कोई करता है तो 92 लैक्स बनेंगे। mid cap है, जैसे मैंने कहा मुझे गोल सरपास करने वाला यूज केस चाहिए। डॉक्टर लाल पैथलैब्स को ले लेते हैं, यहाँ पर एसआईपी के रिटर्न्स देख लेते हैं इनके कितने हैं। तो हाँ, ये खरी उतर रही है वॉच लिस्ट के लिए बॉस। 6000 की इन्वेस्टमेंट 11000 की हो चुकी है, यानी कि अगर कोई 1 लाख रुपए की पर मंथ इन्वेस्टमेंट करता है तो 1 करोड़ 10 लाख रुपए उसके बनते हुए यहाँ पर दिखे। तो इसे मैं डेफिनेटली कलर कोड जरूर करूंगा। और ये इतने मार्केट करेक्शन के बाद दिख रहे हैं, तो वो भी आप सोचिए। उसके बाद चलते हैं और सर्च करते हैं बेयर क्रॉप साइंस के रिटर्न्स को। तो यहाँ पर एसआईपी के रिटर्न्स देखें, हाँ, इसको छोड़ ही देना है बॉस, नेगेटिव वालों को तो यहाँ पर जगह देनी नहीं है, पहले ही mid cap है, रिस्क उठा रहे हैं, रिस्क के अगेंस्ट रिवॉर्ड बढ़ाई चाहिए। फाइजर को देखें, अगर यहाँ पर 6000 8000 हुए हैं, यानी कि 60 लाख 80 लाख हुए, देख लीजिए आपको अगर पसंद है तो, मुझे नहीं पसंद है। mid cap में मैं रिस्क लूंगा तो बड़े यूज केस के लिए लूंगा, नहीं तो नहीं लूंगा। एज अ फर्स्ट क्राइटेरिया जो फिल्टर रहेगा वो। यहाँ पर Nippon Life India Asset Management, ना मजा नहीं है। विनती ऑर्गेनिक्स, इसे देख लेते हैं। यहाँ पर एसआईपी के इसके रिटर्न्स, हाँ ये कंपनी है, बस यूज्ड केस मिल गया। देखिए 60 लाख रुपए अगर किसी ने इन्वेस्ट किए होते तो यहाँ पर 1 करोड़ 34 लाख की उसकी वैल्यू होती। तो विनती ऑर्गेनिक्स को मैं यहाँ पर कलर कोड दे दूंगा। उसके बाद है नवीन फ्लोराइन इंटरनेशनल लिमिटेड, इसे भी सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पर एसआईपी के जो रिटर्न्स हैं वो जबरदस्त है, दुगना बना के दिया है, मतलब 60 लाख का 2 करोड़ 20 लाख रुपया। तो इसे भी मैं डेफिनेटली यहाँ पर हाईलाइट कर दूंगा। ग्रिंडवेल नॉर्टन लिमिटेड, इसे सर्च कर लेते हैं एक बार। प्रैक्टिकल कर रहा हूं आपके सामने मैं, मजा आ रहा होगा, आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ऐसे सिर्फ चुपचाप बैठ के देखिए नहीं।
ठीक है, हाँ इसमें भी दम है, इसका भी यूज केस मिल गया दोस्तों। यहाँ पर अगर किसी ने साठ लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते, यानी कि एक एक लाख रुपए पाँच साल तक, तो उसकी वैल्यू हो जाती एक करोड़ अट्ठावन लाख रुपए की। तो इसे भी मैं यहाँ पर हाईलाइट कर दूंगा। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं सन टीवी नेटवर्क लिमिटेड। अभी सन टीवी नेटवर्क लिमिटेड को अगर हम सर्च करें, इसके एसआईपी रिटर्न्स को देखें, तो यहाँ पर negative returns. Gillette India limited, इसकी भैया क्या कहानी है, इसके एसआईपी रिटर्न्स को देख लेते हैं एक बार। नेगेटिव रिटर्न्स, एसआईपी में नेगेटिव रिटर्न्स। कंपनी भले ही बढ़िया है दोस्तों, लेकिन हमें रिटर्न्स देखने ना, हमें यूज्ड केस चाहिए भाई, ऐसा केस चाहिए जिसने पांच साल में करोड़ रुपया बना के दिया है। सलमान खान चाहिए हमें, नया अपकमिंग एक्टर चाहिए नहीं। पता है ना, लेंगे सौ करोड़ हिट करेगा ही करेगा। अभी तो दो सौ तीन सौ करोड़ होते होंगे, लेकिन पता है अगर साइन किया तो सौ करोड़ उस पिक्चर से बनने वाला यूज्ड केस है, राइट। तो न्यू कमर को यहाँ पर क्यों हम चांस दें, मतलब चांस देना चाहिए अगेन, न्यू कमर से भी पिक्चर ही चलती है, ऐसे नहीं नहीं चलती है, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव पैसा बनाना है, एक प्री डिफाइंड गोल है कि एक करोड़ चाहिए चाहिए, एक लाख में डाल रहा हूं तो मेरा एक्सपेक्टेशन उस हिसाब का है, तो इसलिए मुझे यूज्ड केस चाहिए। यूज्ड केस वाला जो भी कंपनी है मैं उसे हाईलाइट करूंगा। तो यहाँ पर कितनी कंपनी है, कोफोर्ज एक, तनला प्लेटफॉर्म्स लिमिटेड दो, डॉक्टर लाल पैथलेब्स लिमिटेड तीन, विनती ऑर्गेनिक चार, नवीन फ्लोराइड पांच और ग्रिंडवेल नॉर्टन लिमिटेड छह। डेढ़ सौ से ज्यादा कंपनियों के नंबर थे और केवल छह क्वालिफाई हुई हैं, जहां पर हमें एक यूज्ड केस देखने के लिए मिला है कि हमारी एक लाख रुपए पर मंथ की जो इन्वेस्टमेंट है साठ महीनों के लिए, वो एक करोड़ में कन्वर्ट हो सकती है, उससे ज्यादा भी हो सकती है। बहुत सारी ऐसी भी कंपनीज थी। तो ये था मेरा एक छोटा सा प्रयास आपके साथ एक्सचेंज करने के लिए एक एक्शनेबल इनपुट के बारे में, जहां पर इस तरीके की एक्सरसाइज परफॉर्म करके आप अच्छी कंपनियां इस फॉलिंग मार्केट में ढूंढ के लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट यानी कि करीबन पांच साल के एसआईपी इन्वेस्टमेंट करके भी अच्छी वेल्थ गेन कर सकते हो। तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये एडुकेशनल वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आप सहमति रखते तो वीडियो को लाइक करें। स्मॉल कैप के ऊपर जैसे मैंने कहा उस पर भी वीडियो आएगा और बहुत जल्द आएगा, इस वीडियो के तुरंत शायद बाद आ जाए। तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बिल्कुल रखिए। क्विक और इजी अपडेट्स के लिए हमारा Telegram ग्रुप है जो बिल्कुल भी फ्री है, उसे जरूर ज्वाइन करें। उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, या तो Telegram ऐप में आप सिंपली Sunday Nivesh सर्च कर सकते हो। खुद रिसर्च अगर परफॉर्म करनी है आपको तो Tickertape ट्राई करना बिल्कुल भी ना भूले, उसकी भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जो भी ये जानकारी मैंने आपके साथ एक्सचेंज करी है वो मेरे लिमिटेड नॉलेज के हिसाब से करिए, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपने इन्वेस्टमेंट का डिसीजन अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के माध्यम से ही लीजिएगा। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड इस एजुकेशनल वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।